याइ आव से बिल्कम टो वैदली और आज से हम शुरू करेंगे कॉम्प्लिमेंट के बाद ना हमें पता है त्री टाइप के पाथवेड होते हैं जासे यह जो हमारे ले करके पाथवे की कि हम पढ़े इस तरी के से हमारा पूरा पूरा कॉंप्लीमेंट शिरम कंप्लीट हो रुिस को अज की वीडियो में हमें BahnF repairs में करना है क्लासिकल कॉंप्लीमेंट बाथ रिदय के बारे में तो चीड Aufg Videos सब से पहले में थोड़ास आपको बता देती हुं कौंप्लिमेंट स्थेम के बारे में कि कौंप्लिमेंट स्थेम होता क्या है थो होता क्या है कि जब भी हम Immunity की बात करते हम्हें गर्प्रक्रव विक्ता वहाद मन थे रिस्पॉंस करता है एक जह से पहले इन्नी इंड शिस्ट्म में है कि वे नहीं है कि हम इसको जब इंडिर मैं करेंगे जब पैथोजन बॉड़ी के लिच अंदर between इस पैसिपिक जैसे एंटी बाड़ी का फर्मिशन जी जाना हमारा एक्टिब इम्यून या एक्वाइड इम्यून सिस्टम का पाइट है लिके इनेट इम्यून सिस्टम में इसा नहीं होता है इसे हमें बाइबर्थी कुछ ऐसी चीजे मिलती है कुछ ऐसी रियक्शन्स या फिर कुछ ऐसी प्रोसीजर मेकैनिजम जो आपकी न्यूट्रोफिल्स मेक्रोफेजिस फेगोसाइटोसिस जो सैंस है उन्हें के थो होती है तो यह जो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम होता है यह आपका दोनों तरीके से पाइटिसपेट करता है इस तो यहां पर जो मैं आपको बेसिक फंक्शन मेंस्टन करें उप ओवरल कॉम्प्लीमेंट जितना भी है आपका उसका फंचन यह स्पेस्पिक क्लासिकल पाथवे का नहीं है तो अभी हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं फंक्शन सब कॉम्प्लीमेंट सिस्टम तो अगर आप कॉम् प्रोटीन से बो डिस्कवर किये गए हैं पूरे आप कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन के अगर बात पिल जो आपके इन्नेट एन्म्यून या एक्वाइड इम्यूनिटी दौनों में पार्टिसिपेट करते हैं अगर आप फंक्शन की बात करें तो आपके कॉम्प्लीमेंट प कंपोनेंट्य जो आपके ब्लढ में सर्कुलेट हो रहे हैं हुरह यह साईटो काइस नहीं है यह स्प्लीमॉट्य कॉलेट तो यहह मोंड़ा करते हैं और यह सक्था करते हिए न दॉल और यह करते हिस coronavirus यह वाइन देखते हैं तो इनका होता है श्रद्वाइशन के something we shall एक प्रोसेस होता है तिसका अपसोनाईजिशन, तो अपसोनाईजिशन में होता है कि जैसे आपका कोई एंटिजनिक पाइटिकल है जैसे यह बेक्टीरिया है इसके ओपर कुछ एपीटॉप होंगे और यह जो एपिटॉप है क्या करेगा कि आपका जो कॉंपलीमेंट फिर यह आपके complement protein थे इन्होंने जैसे ही bind करा तो आपका bacteria होगा भी neutralize at the same time आपकी जो कुछ phagocytosis cell होगी जैसे आपकी macrophasal and आपकी जो neutrophils है इनके उपर present होते हैं आपके complement receptor और यह complement receptor आपकी इन complement protein के साथ bind करेंगे और आपकी यह जो phagocytosis cells है और पूरी की पूरी cell को इंगल्फ कर लेती है और इसी को कहा जाता है यह जो process होगी that is call optionization और further जो process होगी that is call phagocytosis specific complement receptor present होते हैं आपके immune cells पे जो trigger करते है various immune function जैसे कि मैंने आपको बताया है इंफ्लामेशन हो गया function में releases of immunoregulatory molecules system facilities के अगर बात करें तो आपके complement system or immune clearance होता है जो आपकी immune complexes होते हैं मतलब antigen and antibody winding complex जो आपके blood circulation में उनको भी clear करता है और deposit करता है them into use spleen and liver tissues तो इस डाइग्राम के थरू आप थोड़ा और अच्छी से समझ जाएंगे कि complement system क्या-क्या function जैसे पहला है lysis तो यह आपकी target cell है target cells मतलब bacterial cells या virus है virus infected cell है तो आपका जो complement protein है प्लेस में आपकी आपके इनके सर्फिस पर जुड़ जाता है जैसे यह सर्फिस पर अटेज्ट होता है तो आपकी cells में यह लाइसिस करा देते हैं that is called cell lysis यह है आपका अप्सोनाइजेशन तो अप्सोनाइजेशन में क्या होगा यह आपकी बेक्टेरियल सेल्स थी complement ने यहां पर बाइंड किया और यह जो पिंग कलर की यहां पर आपको दिख रहा है that is called complement receptor जो आपकी phagocytosis cell जैसे macrophys या नियूट्रोफिन्स के पास होता है और इस तरीके से यह पोरे के पोरे बेक्टेरियल जो आपके complement system से बाइंड है उसको इंगल्फ कर लेता है और यह यहां पर डिग्रेनुलेशन का बताया है डिग्रेनुलेशन में क्या होगा जो आपकी कुछ कर दी हो नियूट्रोफिल सेल अगें phagocytosis cell जिनके पास यह complement receptor है यह बाइंड करेंगे और इस तरीके से inflammation responses होता है और क्लियरेंस आपको पता है simply antigen यह जो है that is antigen antigen और antibody की आप इसमें binding होगी और यह जो phagocytosis cell इस complex को इंगल्फ करेंगे digest करेंगी और circulation system से रिमूब कर देंगे और कहां लेके जाएंगे लिवर और स्क्रील पे तो इसके फोर बेसे फंक्शन होते हैं लाइसस ऑप्सोनाइजेशन एक्टिवेशन ओफ इंफ्लामेटरी रिस्पोंसेज एंड क्लियरेंस ओफ इम्यून कंप्लेक्स तो यह कुछ बीसेक फोल्चांस ह है मतलब कि एक्टिव इम्यूनेटी या जो इक वायर्ट इम्यून सिस्टम है उसका पार्थ होता है तो चलासिकल कॉंपलीमेंट पाथवी की जवाब बात करेंगे तो यह एंटीजन एंटिवर्टी कॉंपलेक्स पाथवी है बिल्कुल इसमें आप कौनसी एंटिवर्डी जो है मिलाब IgM या फिर IgG antibody actively participate करती है for the initiation of complement classical pathway initially activation involved in activate form of the C1, C2, C3 and C4 तो कहने का मतलब यह है कि जब आप initial reaction की बात करें क्लासिकल pathway activate कैसे होता है तो सबसे पहले आपका C1 मिलाब जो complement 1 protein है उसकी binding होती है उसके बाद आपकी C4, C2, C3 तो इस तरीके से initial complex में C1, C2, C3 and C4 जो है वो basically activate होते हैं C1 की अगर आप बात करें के complement 1 प्रोटीन तो यह macromolecular complex होता है जिसमें होता है आपका C1 Q, R and S मतलब Q, R, S C1 Q, C1 R and C1 X यह जो 3 complex होते हैं उसी से मिलके बना रहता है आपका C1 complement protein अगर इसमें जो आपका C1 Q है यह कुछ इस तरीके कर रहता है तो जैसे होगा क्या इसमें से यह आपका जैसे Q है यह R है और यह ऐसे यह आपको अगे चलके जो है diagram की through में बताऊंगी तो क्या होगा जो आपका C1 Q है वो आपका इंट्रेक्ट करता है FC site of IgM और IgG antibody और फिर आपका confirmation change होगा इस सब चीज आपको भी समझ में आ जागी बिलकुल परिशान मत होना इसारी information रखना है और भी हम diagram पे इसको पूरे तरीके से apply करेंगे तो पहला हमारा protein क्या है C1 protein है इसके बास 3 sub units है C1 Q, R and S आपका जो Q रहेगा वो बाइंड करेगा आपकी एंटिवोड़ी पर IgG antibody और antibody में मैंने आपको बताया था कि दो चीज़े होती है एक तो अगर आप इसकी boundary side की बास करेंगे तो यह होगा fragment of antigen boundary जिसे आप कहते है FAB reason और यह है fragment of crystal जिसे कहा जाता है FC reason तो यह आपकी bacteria cell होगी जहां पर antigen होगी इस antigen से यहां पर antibody बाइंड करेगी और यहां पर आपका FC portion जो है वो free होगा और इसी FC portion पर आपका C1 Q unit जो है वो बाइंड करती है जैसे ही C1 Q उन्हें बाइंड करा तो इसका जुए structure था उसमें अल्टीरेशन हुआ जैसे ही इसमें अल्टीरेशन हुआ तो अब कुन सी यूनिट बची आर थी and S थी तो यह दोनों activate हो जाएंगे and serine proteases enzyme in casket pathway इसको भी activate करेंगे जो आपका CS है अब वो clip करेगा C4 को and C2 को C4 को यह clip करेगा C4 A and C4 B में वैसे ही यह C2 को भी clip करेगा कौन सा C1 S clip कर रहा है C2 को C2 B and C2 A में तो होगा क्या कि आपका जो C4 A है यह आपका free हो जाएगा और B आपका bound कर जाएगा किस के साथ C1 के साथ और वही पर आपका जो C2 A है वो bound करेगा and C2 B जो है आपका free हो जाएगा तो इस तरीके से जो आपका complex बनेगा C4 B and C2 A जिसे कहा जाएगा C3 Convertage क्योंकि यह जो आपका complex है C4 B इसे दोनों तरीके से लिख सकते हैं C2 A भी लिख दीजें तो यह आपका क्या बना है C3 Convertage जो आपका C3 को आप convert करेगा तो C3 को यह convert करेगा कैसा अगें C3 A में and C3 B में अब यह जो आपका E है यह फिर से free हो जाएगा और आपका यह जो C3 B है वो क्या बना लेगा C4 B, C2 A and C3 B तो यह अब आपका बनेगा C5 Convertage और यह C5 Convertage फिर से आपके C5 को Convert करेगा C5 B में and C5 A में C5 A में C5 A में फिर से आपका free होगा C5 B अब आपका further bound करेगा C6 में 7, 8, 9 और आपका जो C5 B प्लस यहीं पर लिखत हूँ क्या C6 C7 C8 and C9 बनादेगा आते हैं membrane attack complex और यह जो membrane attack complexes है इनी को C5 complex भी कहा जाता है और जो bacteria की membrane होती है उसमें यह pore को create करते हैं तो यह एक basic information है अब इस सारी information को हम क्या करेंगे diagram के तुरू समझ जाएंगे और यह समझ में आ जाएगा सबसे पहली क्या होगा एक bacteria cell है उसने body के अंदर enter किया उसमें जैसे ही body के अंदर enter किया तो होगा क्या यह है लीवर जैसे यह लीवर है तो लीवर में क्या होती है हेपेटोसाइटिक हेपेटोसाइट्स जो सेल होती है बो सिंतसाइज करती है कॉम्प्लिमेंट प्रोटीन को और सिंतसाइज करने के बाद यह जो आपका कॉम्प्लिमेंट प्रोटीन है इसको यह कहां लेके जाती है ब्लड वैसल्स में तो यह आपका ब्लड वेसल हैं तो यहां पर आजाएंगे आपके क्या कॉंपिमेंट अब होगा क्या कि जैसे यह कोई टिशू है पहले अगंदिशू में किसी वेक्टीरिया की एंट्री होई जैसे यह बेक्टेरिया की एंट्री трΥ संग मतलब यह जो सेल है यह जो डामेज सेल हैं यह जो सिक्रेट करती है खीमो काइन्स का और यह जो कcken यहां पर प्लाडट वैसिल्स है तूह यहां पर अंडूठील ऐन Сам ंग होंगी क्योंकि हमें पता है blood vessels ki jy lining है उसमें होती है आपके endothelial cell तो यह क्या करेगा ki endothelial cells को contract करेगा और वेजोache करेगा जो diameter blood vessels को increase करेगा तो जैसे ही diameter blood vessels का increase होगा तो जादा से जादा blood circulation होगा जादा से जादा blood आपका blood vessels में आएगा at the same time यहां से निकलते हुए फिर आपकी आज आती है टिशू एरिया में मतलब जहां पर डेमेज हुआ है तो समझी हुआ क्या लीवर ने सिंतसाइज करा सिंतसिस करने के बाद बलड वैसल में आपके कॉम्प्लीमेंट ट्रोटीन है लेकिन एनेक्टिवेटेड फॉर्म में पर जह इस भी बॉड़ी के पार्ट में टिशू एरिया में डेमेज हुआ तो होगा क्या कि बलड वैसल्स का डाइमीटर बढ़ेगा सर्कुलेशन जादा होगा जादा जादा कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन आएंगे एंडोथीलियल सेल्स का कॉंट्रेक्शन होगा प्रोटीन सिक् आपन जी बात है सबसे पहले एंटी वोड़ी याएगी क्योंकि कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन डिरेक्टली तो बाइंड अभी होगा नहीं क्योंकि हम प्लासिकल पात्वे की बात करें है डिरेक्टली भी बाइंड होता है तो वह से लाइसस प्रोसेस अलग होती है लेकिन अब हम प्लासिकल पात्वे कर रहें तो यहां पी क्या होगा सबसे पहले एंटी बॉड़ी आगे बाइंड करेंगी अब एंटी बॉड़ी ने बाइंड करा तो यह उसका कौन सा है एफ एबी रीजन है प्रेगमेंट ओफ एंटीजन बाइंडिंग रीजन तो एफ एफ आर एंडी सीवन एंस तो यह देखिए यह जो आपका स्यवन क्यू यू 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 उनित है यह जो लॉंग वाला आपको दिख रहे लाइंड क्या करा यहां से बॉरा सबसे पहले आपके एंटीबोडि से एंटीबोडी के एप सी रीजन से जैसे ही उसकी बाइंडिंग यह वाला देखिए C1 Q1 R1 S1 जो आपकी R2 S2 यह S जो unit है यह क्या होगी यह आपकी होती है अक्टिवेट R b अक्टिवेट होती है S एक्टिवेट होती है और S जो है वो एसा सेरीं प्रोटीज इस काम करती है तो इसका काम क्या होगा कि जो आपका C1S है वो अब आपका दूसरा जो प्रोटीन है C1,4 and C2 ये भी अब आपके इनेक्टिव फॉर्म में है तो इनको क्लीप करेगा और इनको एक्टिवेट करेगा तो करेगा क्या है कि जैसे ये आपका C4 था ये C2 था तो अभी ये इनेक्टिव फॉर्म में थे तो C1S ने इनक था आपका C4B और ये वना था आपका C2A और बाकि यहां पे भी फ्री हुआ यहां पे A फ्री हुआ और इन दोनोंने मिलके आपका बनाया C3 Convertage, अब C3 Convertage, जो C3 Protein अभी क्या है, वो एलेक्टिवेट है, अब ये C3 Protein, C3 Convertage, C3 को Hydrolyze करेगा, और जब ये C3 को Hydrolyze करेगा, तो क्या होगा, कि जो आपका C3 है, वो C3B, प्लस C3A में Convert होगा, और C3B जो है, वो आपका, जो C4B, C2A है, उसके साथ Bind करेगा, औ बनाएगा, C5 Convertage, C5 जो है, प्रोटीन, अभी आपका क्या, इनेक्टिव फोम है, तो C5 Convertage, इस C5 को, अगें डिवाइट करेगा, C5B में, और C5A में, तो A जो है, वो फिर से आपका, फ्री हो जाएगा, ये फ्री हों के, बलड में सर्कुलेट करते रहते हैं, और आगे जो हाइपर संस्टिविटी है, उसमें पाइटिसिपेट करते हैं, ये वस अब ऐसे ही रहेंगे, तो इनका अलग फंक्शन है, जब हम हाइपर संस्टिविटी पढ़ेंगे, तो इन सब को वहां पी कोर्लेट कर लेंगे, अभी हमें कॉन से जो बांडेट फोम है, जो कॉम् तो इस तरीके से 5, C5, C6 and 7, C5, 6, 7 and 8, ये C9 है, तो ये आपस में मिलके आपका क्या बना लेते हैं, मेंब्रीन अटेक कॉम्पलेक्स, और ये एक तरीके का पूर जो है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये पूरा कैसा मेंब्रीन कॉम्पलेक्स बना हुआ है, एक पूरा सर करता है बेक्टीरियल मेंब्रेन पे और इस तरीके से होगा क्या कि बेक्टीरिया की सेल मेंब्रेन में पोर होता है और उसमें जितने भी आपका मॉलिक्यूल साहिए वो सारे डिग्रेट कर जाते हैं क्योंकि आप बेक्टीरिया की सेल मेंब्रेन ही डेमेज हो गई तो फिर तो चर्कुलीशन तो पूरी बॉडी में हो रहा है तो जहां पर भी डैमेज होगा है वहाँ पर होगा क्या आपका जो डैमेज सेल्स है वो कीमोकाइंस का सीख्रेशन करें कि जिससे ब्लड वैसिल्स का डायमेटर बढ़ेगा एड़ अड़ सीम टाइम इंडू थिल्यल सेल्स इंटीबोडी आपकी टारगेट सेल पे बाइंडेट है, फिर उसके बाद C1S का काम शुरू होगा, जो क्लीप करेगा आपके C4 को एं C2 को करने के बाद आपका C3 कनवर्टेज बनेगा, जो C3 को कनवर्ट करेगा, फिर C5 कनवर्टेज जो C5B बनाएगा, और यह जो C5B 6, 7, 8-9 membrane attack complex का formation करते हैं, जो bacterial membrane में पोर को create करता है, और इस तरीके से सेरलाइसिंस होती है, तो यह हमारा basic pathway था, complement classical pathways में इतना ही था, यह हमारी class यहीं पर खतम होगी, आप इसको अच्छे से याद कर लीजे कि कौन सा protein कहां पर बाइंड हो रहा है, कैसे cleavage हो रहा है, जिससे हम जो हमारा next lecture रहेगा, उसमें हम alternative pathway के बारे में बात करेंगे, फिर lectin pathway के बारे में और उसके बाद हम PYQ solve करेंगे, अगर कोई confusion है, या पर किसी तरीकी के queries है, आप हमें directly comment box में बता सकते हैं, अगर यह video helpful है, तो like करें, share करें और चैनल को subscribe करें, thank you for listening.